Hello everyone, welcome to my channel. देखिए आज मैं ना जो toran बनाने वाली हूँ वो एकदम बहुत बहुत आसान है। आप सोचते होंगे कि मैं आसान बोलती रहती हूँ और नहीं, नहीं है, लेकिन ये सच में आप बहुत आसानी से बना लोगे। और जो मैंने ना ये क्रोशिया है और ये ऊन है, ये क्रोशिया जो है वो 2.5 पॉइंट फाइव एम एम का है और ऊन जो है ये थ्री प्लाई की ऊन है। तो चलिए मैं आपको बनाना बताती हूँ। और हाँ, इसमें जो मेरी ऊन लगी है वो दोनों ही ऊन, एक मेरी से-, white वाली 75 लगी है और रेड वाली 50 ग्राम लगी है। तो चलिए, अगर आपको ये सब पसंद आए और आपको ये अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और हाँ, आप लाइक करना भूल जाते हैं तो आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है, तो आप लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए अब मैं आपको है ना ये बनाना बताती हूँ। तो देखिए, इसे बनाने के लिए हमें ना यहाँ पे आठ चैन ले लेंगे। ये देखिए, ये आठ चैन लेके फिर इस तरह से हमने आठ चैन ले ली इसमें, और दो और चैन लेके तब हमने ना ये दो चैन छोड़ के थर्ड वाली चैन में हम एक डबल क्रोशिया बना रहे हैं। तो इसमें हमने टोटल कितनी ली, दस चैन, और फिर हमने दो चैन छोड़ के एक चैन में हमने पहले डबल क्रोशिया बनाया, फिर आगे वाली चैन में एक और डबल क्रोशिया बनाया। तो ये पास से देख लीजिए आप, और ये एक चैन वाला, तो हमारे तीन डबल क्रोशिया हो गए। फिर हमने दो चैन ली और यहाँ पे हम दो चैन छोड़ के थर्ड वाली चैन में डाल के हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम उसके आगे वाली चैन में डालेंगे फिर एक डबल क्रोशिया और उससे आगे वाली में एक और डबल क्रोशिया। तो इस तरह से ना हमने तीन डबल क्रोशिया बना लिए। अब हम इसे पलट लेंगे इस तरह से, और पलटने के बाद हमने यहाँ पे ना पांच चैन ली है, और पांच चैन लेके देखिए जहाँ हमने दो चैन ली थी ना वहाँ पे डाल के हम पहले तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से ये दो हो गए और ये तीन। अब हम यहाँ पे दो चैन लेंगे और फिर से यहीं पे डाल के हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए, ये लच गया, एक मिनट, ये दो और एक और। अब हम यहाँ पे बनाएंगे तीन डबल क्रोशिया हो गए। तो पहले हमने तीन डबल क्रोशिया बनाए, फिर दो चैन ली और फिर तीन डबल क्रोशिया बनाए। अब हम इसे फिर से पलट लेंगे। देखिए इस तरह से हम दूसरी तरफ बनाएंगे। अब हम यहाँ पे फिर से पांच चैन लेंगे और पांच चैन लेने के बाद जो हमने यहाँ पे दो चैन ली थी इसमें हम फिर से क्या करेंगे, पहले तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से, और देखिए ये हमारे तीन डबल क्रोशिया हो गए। अब हम यहाँ पे दो चैन लेंगे और इसी में डाल के हम फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। उसी चैन में डालते हुए हमने ये बना लिया। अब जो हमने इधर पांच चैन ली थी ना, देखिए ये इधर साइड, इसमें हम फिर से है ना तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से पहले हम यहाँ पे दो चैन लेंगे और इस वाले पांच चैन में हम यहाँ पे देखिए एक डबल क्रोशिया हो गया, ये दो डबल क्रोशिया और ये तीन डबल क्रोशिया, ये हो गया। अब हम इधर से फिर से पांच चैन लेंगे। हम है ना ये जो डिज़ाइन है ये एक तरफ बढ़ाते जाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे पांच चैन ले ली और देखिए जो हमारी ये आगे वाली दो चैन है ना उसमें डाल के हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। यहाँ पे ये एक हो गया और दो और हम बना लेंगे। यहाँ पे दो और बना के फिर हमने दो चैन ली और यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बनाए, फिर बीच में चैन ली, फिर तीन डबल क्रोशिया। तो जो हमारा ये इधर वाला डिज़ाइन है ना ये ऐसे ही एज it is चलता जाएगा, जिसमें हम देखिए ये पांच चैन ले रहे हैं और ये जो हमारे बीच में है ये तीनों तीन डबल क्रोशिया के बीच में दो चैन है, उसमें डाल के हम फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो चैन लेंगे और तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये डिज़ाइन एक साइड से ऐसे ही चलता जाएगा इस तरह से और दूसरी साइड ये बढ़ाते जाएंगे हम। देखिए ये तीन डबल क्रोशिया, दो चैन, तीन डबल क्रोशिया के ऊपर फिर वही। और देखिए फिर हम इधर इसमें आएंगे, यहाँ पे जो ये दो चैन है इनमें डाल के हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। इससे पहले हमने ना दो चैन ले ली थी। अब हम यहाँ पे देखिए ये जो हमारी पांच चैन है इधर साइड वाली, इसमें डाल के हम फिर से तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये हमारा ना एक साइड से ना बढ़ता चला जाएगा इधर साइड। देखिए आप देख सकते हैं ये एक साइड से ना बढ़ता जा रहा है। और फिर हम देखिए इसे फिर से पलट लिया और इसमें यहाँ पे हमने ना पांच चैन ली। पांच चैन लेके फिर देखिए ये जो हमारी चैन थी इनमें डाल के फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। अभी जब ये थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा ना तो आपको अच्छे से समझ आना शुरू हो जाएगा। अभी आपको समझ नहीं आ रहा होगा, लेकिन आप ये वीडियो ध्यान से लास्ट तक देखेंगे तो आप बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। ऐसे ही कि हमें ना ये कितना आसान है बनाना और बहुत आसानी से ये बन भी जाएगा आपका। तो देखिए इसी तरह से हम आगे का बनाएंगे। देखिए एक तरफ से हमारा ये बढ़ता जा रहा है और एक तरफ से सेम डिज़ाइन चलता जा रहा है। तो यहाँ पे एक हुआ, इसके ऊपर हमने ये वाला एक बनाया, फिर उसके ऊपर हमारे ये दो बन गए, ये देखिए ये दो बन गए। अब इसके ऊपर हमारे फिर से दो बनेंगे, फिर उसके ऊपर तीन बनेंगे। तो ऐसे ही हमारे आगे तक बढ़ते चले जाएंगे। मैं अभी थोड़ा बना के फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए, ये दो के ऊपर ये तीन हो गए। अब ये देखिए, ये एक ही साइड से ना बढ़ाते जा रहे हैं हम, जो हम एक साइड पाँच चैन ले रहे थे ना वहाँ से ही, और ये एक साइड जो हमारे ये वाला डिज़ाइन है ये एज इट इज़ चलता जाएगा। आप पास से देख लीजिए, देखिए ऐसे ही हम एक तरफ बढ़ाते चले जाएंगे। ये हमें एक तरफ बनाना है और एक तरफ नहीं बनाना है, वहाँ पे हमें सिंपल वो ही डिज़ाइन बनाते जाना है। तो ऐसे ही करके हम आगे तक इसे पूरा करेंगे। देखिए मैंने ये इसी तरह से पूरा डिज़ाइन पूरा कर लिया है। तो देखिए ये हमारा ऐसा बना है। एक तरफ हमने देखिए ये वाला डिज़ाइन ही रखा, इसमें जो हमने टोटल लाइन बनाई है वो देखिए गिन लीजिए आप, एक, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो हमने इसमें ना टोटल ग्यारह लाइनें बनाई हैं। अगर आपकी toran बड़ी बनानी है तो आप ग्यारह से थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो देखिए ऐसे ही मैंने ये दो, तीन, चार पार्ट बना लिए हैं सेम तरीके से। और ये जो वाली जो पट्टी है इसमें आपने मुझे बहुत प्यार दिया हुआ है और इस पट्टी का है ना लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट दोनों में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके ना ये पट्टी भी देख सकते हैं। ये भी बहुत आसानी से बनी हुई है। तो इसी के हम नीचे का भाग अब बना रहे हैं। तो इसे बनाने के लिए देखिए हम अब क्या करेंगे, ये जो हमने ये डिज़ाइन बनाई है ना ये, ये हम इस साइड से रखेंगे। देखिए इस तरह से, जहाँ से हमारा वो है ना तीन डबल क्रोशिया और दो चैन, तीन डबल क्रोशिया वाला डिज़ाइन है ना, उस साइड से रखेंगे। ये इस तरह से, ये तिकोनी सी है ना रखी जाएगी। तो आप ये ध्यान रखना कि हमें ये किस साइड से रखना है, जिस साइड हमारा वो डिज़ाइन है उसी साइड से हमें इसे रखना है। और ये पट्टी पे हमें सीधी साइड से जोड़ना है। तो मैंने ये जोड़ने के लिए सुई और ऊन को है ना सुई में डाल लिया है, मैं उससे जोड़ रही हूँ। तो मैं आपको पहले ऊन से जोड़ना, सुई से जोड़ना बता देती हूँ और फिर मैं आपको क्रोशिया से जोड़ना बताऊँगी। तो उसके लिए हमने देखिए ये सिंपली इसे उल्टी साइड की तरफ ले लिया है, हम ये उल्टी साइड से इसे सी लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम कर लेंगे और सिंपली सुई से हम इसे जॉइंट करेंगे इस तरह से। ये निकाल लिया, ये यहाँ पे सिल गया। फिर हम आगे की साइड में डालेंगे और आगे की साइड में इस तरह से सील लेंगे। इसे ना सिंपली सीलना है, कोई इसमें वो नहीं है। ऐसे ही अगर आपको सुई से सीलना है तो आप ऐसे ही सीलते चले जाइए इस तरह से। लेकिन अगर आपको क्रोशिया से सिलना है, देखिए मैं आपको दूसरी साइड से दिखा देती हूँ कि ये सुई से सिलने के बाद कुछ इस तरह का दिखाई देगा।
आप देख रहे हैं। तो ये सिलने के बाद मैं आपको क्रोशिए से बताती हूँ। चलो पहले मैं आपको क्रोशिए से बता देती हूँ कि हम क्रोशिए से सिलेंगे तो कैसे करना है। तो देखिए इसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए जैसे इसे हमने पकड़ा है ना, ऐसे ही पकड़ के ये रेड वाले में और white वाले में दोनों में डाल के ये क्रोशिए को पहले हम ऊन से जॉइंट कर लेंगे इस तरह से, और फिर हम दोनों के बीच में डालते हुए ये इस तरह से एक सिंपल क्रोशिया यहाँ पे बना लेंगे, एक चैन लेंगे, फिर आगे की साइड जाएंगे, आगे वाली दोनों में डालते हुए इस तरह से सिंपल क्रोशिया बनाएंगे और ऐसे ही हमें ना क्रोशिए से इसे जोड़ लेंगे। तो मैंने आपको क्रोशिया और सुई दोनों से जोड़ना बता दिया है, दोनों से एक जैसा लगता है दूसरी साइड से, तो आप किसी भी चीज़ से जोड़ सकते हैं। तो ये मैंने पूरा जोड़ के फिर मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए ये हमारा पूरा जुड़ गया है। मेरे इसमें तीन पार्ट आए हैं। आपको अगर toran बड़ी है तो आप तीन, चार, पाँच जितने चाहें उतने लगा सकते हैं। तो मेरी ये थोड़ी छोटी toran थी तो इसमें ना तीन ही पार्ट आए हैं, आप आप ज़्यादा लगा लेना। तो अब मैं इसको है ना इस यहाँ से जोड़ के आपको इसका है ना बॉर्डर बनाना बताती हूँ। तो उसके लिए हम रेड वाली ऊन लेंगे और रेड वाली ऊन लेके हम यहाँ पे डाल के इसे जॉइंट कर लेंगे इस तरह से। ये जॉइंट कर लिया। अब हम यहाँ पे दो चैन लेंगे और ये आगे की साइड में यहाँ पे जहाँ पे ये जुड़ा हुआ है ना, यहाँ पे डाल के एक सिंपल क्रोशिया से इस तरह से इसे जॉइंट कर देंगे। ये हो गया। अब हम यहाँ पे फिर से दो चैन लेंगे और फिर देखिए ये जो हमारी है ना, ये साइड में दो चैन खुली हुई दिखाई देंगी, इनमें डाल के हमें यहाँ पे तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो ये देखिए तीन डबल क्रोशिया हो गए। फिर हम यहाँ पे दो चैन लेंगे और फिर आगे वाले में डाल के फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक बन गया, ये दो और ये तीन। फिर हम दो चैन लेंगे और फिर आगे वाले में डाल के हम तीन डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ऐसे ही हम इस कोने तक बनाएंगे। फिर कोने पे हमें क्या करना है, फिर मैं वो दिखा देती हूँ आपको। यहाँ तक कोने तक बना के ना देखिए इस तरह से ये दिखाई देगा। ये नीचे से हमने ये पूरा ले आए और हम ये कोने पे आ गए और कोने पे करके हमें क्या करना है, देखिए दो चैन ले लिए हैं हमने और दो चैन लेके इसके कोने पे डाल के हमें ना ये सिंपल देखिए हाफ डबल क्रोशिया, ये तीनों धागे हम एक साथ निकाल देंगे। फिर हम यहाँ पे तीन चैन लेंगे और लास्ट वाली चैन में डाल के इसे इस तरह से जॉइंट कर लेंगे। ये हो गया। फिर हम यहाँ पे ना पांच चैन लेंगे। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच चैन लेने के बाद अब हम फिर से लास्ट वाली चैन में डाल के इसे इस तरह से जॉइंट कर लेंगे।
और फिर हम यहाँ पे तीन चैन लेंगे और फिर से हम लास्ट वाले में डाल के इसे ज्वाइन कर लेंगे। तो ये एक हमारा है छोटा सा यहाँ पे डिज़ाइन बन जाएगा इस तरह का। देखिए आप देख सकते हैं। फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, दो चैन लेंगे और ये हमने ना पहले मैं ये इस तरह से बना रही थी तो ये इसकी फिटिंग सही नहीं आई, तो मैंने फिर क्या किया, ये निकाल के यहाँ पे फिर से इसी में डाल के एक सिंपल क्रोशिया इस तरह से बना लिया और फिर दो चैन ली और फिर हमने ये आगे वाली जो चैन है उसमें डाल के हमने तीन डबल क्रोशिया बना लिए इस तरह से। फिर दो चैन ली और फिर आगे वाले में डाल के हमने तीन डबल क्रोशिया बना लिए। तो इसी तरह से हम है ना ये नीचे तक बना लेंगे, इसके इस वाले कोने तक, यहाँ तक। फिर हम ये ना दूसरे तरफ वाले जो डिज़ाइन है उसमें हमें कैसे करना है फिर मैं आपको वो बता देती हूँ। देखिए ये हमारा इधर साइड का हो गया और इसे हमें ना यहाँ तक बना लेंगे। फिर यहाँ पे आने के बाद हमें क्या करना है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। फिर जैसे हमने ये बनाया है ना, सेम ऐसे ही इधर साइड यहाँ पे बनाना है। फिर हम इधर साइड आ जाएंगे, फिर यहाँ पे भी ऐसे ही बनाना है और यहाँ पे लास्ट में लाके हम ये ऊन को कट कर देंगे। तो इसमें हमें कुछ नहीं करना है, सिंपली ऐसे ही बनाते जाना है। तीन डबल क्रोशिया दो चैन लेते हुए देखिए मैंने ये पूरा कर लिया है। ऐसे ही जैसे मैंने बनाया था ऐसे ही मैंने इसके कोनों पे बनाया, जैसे उसके कोने पे बनाया था, सेम तरीके से हमने इसका पूरी तरह बना लिया है बॉर्डर। अब मैं इसके ना दोनों ये जो बीच वाले कोने हैं इस पे ना लटकन बनाऊंगी एक। लटकन बनाने के लिए देखिए मैंने रेड वाली ऊन ली और ये जो हमारा ये था इसके बीच में हमने डाला है, जो दोनों हमने डिज़ाइन जॉइंट किए थे ना जहाँ पे, उसके बीच में ये डाल के हम यहाँ पे अच्छे से पहले रेड कलर की ऊन को इसे जॉइंट कर देंगे। फिर हम ये उनको इस तरह से खींच लेंगे। एक बार हो गया ये, फिर हम दो बार ये ऊन को क्रोशे के ऊपर ही रहने दिया, फिर ये तीन बार, और ये सारे को एक साथ हमने निकाल दिया। फिर से इसी में डाला और फिर से निकाल दिया सिंपली। तो ये हमारा अच्छे से है ना एक छोटा सा कंगूरा बन गया। फिर से हम इसमें करेंगे ये, सॉरी हमने ये पफ बना लिया। ये फिर से हमने ये ना ऊन को खींच लिया क्रोशे के ऊपर, ये दूसरी बार भी इसी तरह से, और ये तीन बार, और फिर हम सभी को एक साथ इस तरह से निकाल रहे हैं। और ये मैं दोबारा इसी के बीच में डाल के इसे निकाल रही हूँ जिससे ये और मजबूत हो जाए। ऐसे ही हम इसमें ना तीन बार बना लेंगे ये पफ। ये, ये तीन बना लिए। अब हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। हम white वाली ऊन लेंगे और white वाली ऊन लेके देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये हम हाथ पे इस तरह से लपेटेंगे, जो हमारी चारों उंगलियां हैं ना इस तरह से इस पे लपेटते जाएंगे। तो इस पे जो हमें लपेटना है वो हम 10 से 15 बार लपेटेंगे इसी तरह से हाथ पे।
पंद्रह बार लपेट के फिर हम ये इस तरह से उतार लेंगे और ये ऊन को जो हमने ऊन कट करी है ना, इसे पकड़ के ये देखिए इस तरह से हम पकड़ेंगे और इसके कोने पे थोड़ी छोड़ के यहाँ पे इसे इसे बांध देंगे अच्छे से। तो बांधने के बाद हमें क्या करना है, देखिए इस तरह से फिर हम यहाँ पे एक नॉट भी लगा देंगे जिससे ये खुले ना। हैं, इस तरह से खोलने खोलने ना, ये हमने यहीं पे छोड़ देंगे। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा छोटे वाला हिस्सा है इसमें हम ये क्रोशिए को डालेंगे। ये वाला जो हिस्सा था ना, इसके बीच में हम क्रोशिए को डालेंगे और ये जो हमारी रेड वाली ऊन है इसके साथ इसे जॉइंट कर देंगे इस तरह से। ये देखिए सारे हमने निकाल लिए और इस तरह से हमने इसे जॉइंट कर दिया। तो ये हमारी यहाँ पे इसकी लटकन बन गई। और यहाँ पे इस तरह से निकाल के हम ये रेड वाली ऊन को भी कट कर देंगे। देखिए मैंने ये ऐसा ही सेम दूसरी साइड भी बना लिया है। अब मैं देखिए इसे नीचे से है ना, जो हमारी लटकन है इसे हम यहाँ से देखिए ये बनता ना, इसे हम यहाँ पे इस तरह से कट करके और इसे इक्वली पकड़ के हम हाथ से इसे ना इक्वल कर लेंगे और इक्वल करके हम इसे कैंची से कट कर देंगे, जिससे ये नीचे से ना ऊबड़ खाबड़ ना नज़र आए, एकदम इक्वल रहे। तो इसके लिए हम इसे ना यहाँ पे कट करेंगे, ऐसे ही सेम हम दूसरी साइड भी कर देंगे। तो सेम तरीके से करके हमने देखिए ये बना ली है। अब अगर आप चाहते हैं कि आपको ये ना खाली लग रहा है बीच वाला हिस्सा, तो आप यहाँ पे ना ये वाले फूल बना के लगा सकते हैं। तो ये वाले फूल मैंने पट्टी में आपको बनाने बताए हुए हैं, बहुत आसान है, आप वहाँ से जाके देख लीजिए। और यहाँ पे भी इसके बीच में ये वाले फूल लगा देना। मुझे ये थोड़ा खाली ही अच्छी लग रही थी तो मैंने ये ऐसे ही रहने दी है। आप चाहें तो फूल लगा लेना, तो वो और भी अच्छा लगेगा। तो देखिए ये कितनी सिंपल और आसानी से बनने वाली toran है, आप इसे बहुत आसानी से बना लेंगे। अगर आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना। मिलेंगे कल हम एक नई वीडियो के साथ जिसमें मैं कुछ इंटरेस्टिंग आपको सिखाऊंगी। Bye everyone and thanks for watching.